बरफ बारी दिया है तस्वीरा पवित्तर गुर्द्वारा श्री हेमकुंट साहिप दिया ने जो थे पारी बरफ बारी हुई है तस्वीरा देवीट वी साफ नजर आ रहा है कि गुरु कारवी बरफ दिनाल टक्या ग्या है दाजिये कि श्री हेमकुंट साहिप दे बाहर बारा तो पंद्रा फुट ताक बरफ चाम चुकी है सारा गुरु कारवी इसे बरफ दे वीच टक्या ग्या है निशान साहिप तो लेके गुरु कारवी पवितर चील वी बरफ दिनाल जम चुकी है तो बरफ दि चट्टी चादर नाल पूरी तरह टकी गई है हेमकुट साहिप तो दो किलो मेटर पहला स्थेत अटल कुटी गली शियर तो काट के उस वी चाले के रस्ता बनाया जारिया दाजिये के बरफ हटावन दा काम हाली शुरू कीता जानाए अथ ये गुरु कारदे द्वार बच्ची मैनों खोले जानगे ते दासकतू बरणों मुड़तो बांध कार देते जानगे ये थे भी दास दिये के वैसे ता बरफ हटावन दा काम आम तोरते पार्ती फौज वलो कीता जानदा है जोकी पहला 15 अपरेल तो कगर्याली रवाना होना सी अतियो थे ही फौज ने अपना बेस लगा के गुरुद्वारा साहिप कंप्लेक्स दे वीच रोजाना उपर जाके बरफ कटन दा काम करना सी होड़े उन्नी अपरेल नो वोटिंग पर के रिया शिरू हो रिया जिसकार के बरफ हटावन दा काम वी अपरेल तो शिरू होईगा दास्दिये के गुर्द्वारा श्री हिमकुंट साहिप दी मैनेजमेंट दे वलोए दस्या ग्याए के गुरु कार्दे द्वार पच्ची मई नो खुलनगे दासक्तूबर नो बांध कीते जानगे दे सुबा सरकार ने वीस्ते स्यामती जताईया यानि कि हुन संक्ता मी गुरु कार्द्य दर्शन पच्ची मई तो बाद ही कर सकंगे कर सकंगे